Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आप सब कैसे हैं कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Pharmaceutical Chemistry के ऑप्शन टाइप क्वेश्चंस के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हमने पूरा बीस क्वेश्चन का हमने सेट किया है, जो कि एक एक नंबर के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक में क्या है? The term atropisomerism is used for isomers. इसका ऑप्शन ए क्या है? That can be interconverted by rotation about single bond. Option number B में क्या दिया गया है? That are geometrical isomers. Option number C, that are enantiomers. Option number D, that are optical isomers. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होने वाला है वो ऑप्शन नंबर ए, जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, that can be interconverted by rotation about single bonds. Question number दो, the separation of racemic mixture into the pure enantiomer is, यानी कि जो रेसेमिक मिक्सचर का वर्गीकरण होता है, सेपरेशन, उसे रेसेमिक मिक्सचर को अलग करते हैं किसकी सहायता से, किसमें, प्योर एनांटियोमर की सहायता से, यानी कि प्योर एनांटियोमर में रेसेमिक मिक्सचर को अलग करते हैं उसे क्या कहते हैं? Option number A racemization, option number B resolution, option number C isomerization, option number D all of above. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी रिसोल्यूशन, उसे हम रिसोल्यूशन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, ए मेसो कंपाउंड, एक मेसो कंपाउंड क्या होता है वो हमें बताना है। तो आपको ऑप्शन में ए में दिया गया है is an achiral molecule that contain chirality central. Option number D में, बी में दिया गया है contain plane, contain planes of symmetry. Option number C है is optically inactive, inactive. Option number D is characterised by all of above. तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, is an achiral molecule that contain chirality central.
क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार क्या होने वाला है आपका? D and L are a pair of खाली स्थान कन्फिगरेशन, यानी कि डी और एल आपका किस प्रकार का है, किसका पेयर है वो हमें बताना है। डी और डी और एल किसका पेयर, तो यहाँ पर ऑप्शन ए में दिया गया है relative, option B absolute, option C cis trans, option D optical. तो यहाँ पर आपका राइट answer जो है ऑप्शन नंबर ए है रिलेटिव। डी और एल रिलेटिव पेयर के कन्फिगरेशन है, यानी कि किससे संबंधित है, डी और एल रिलेटिव पेयर से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पाँच, आर और S are a pair of configuration, यानी कि आर और एस किसके, किस कन्फिगरेशन के पेयर है, किसका जोड़ा है। ऑप्शन नंबर ए में रिलेटिव, ऑप्शन नंबर बी में एब्सोल्यूट, ऑप्शन नंबर सी में ई जेड और ऑप्शन नंबर डी में ऑप्टिकल। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर बी है, एब्सोल्यूट। Are और एस एब्सोल्यूट पेयर के कन्फिगरेशन है या एब्सोल्यूट से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर छः, D and L are a small D and L are a pair of dot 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 configuration, यानी कि डी और एल किस जोड़े के कन्फिगरेशन है या किस जोड़े का, किस जोड़े से संबंधित है। ऑप्शन ए में relative, option B absolute, option C E Z, option D optical isomers. तो आपका यहाँ पर राइट ऑप्शन है option number D optical isomers. Question number सात, a bond in which atoms share a pair of electron is, यानी कि वह कौन सा बॉन्ड है, वह कौन सा बंध है जो एटम के जोड़े को इलेक्ट्रॉन पर भेजता है या इलेक्ट्रॉन, यानी कि वह कौन सा बंध है जो अणुओं के साथ इलेक्ट्रॉन के जोड़े को शेयर करता है या भेजता है। नंबर एक आयोनिक बॉन्ड, नंबर दो कोवालेंट बॉन्ड, नंबर तीन इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड और नंबर डी है बाइनरी कंपाउंड बॉन्ड। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन नंबर बी है कोवेलेंट बॉन्ड। ये ही एटम्स के साथ अपने पेयर को भेजता है, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन के पेयर को भेजता है। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ में क्या दिया गया है? खाली स्थान is a heterocyclic compound with three membered ring, यानी कि वह कौन सी हेट्रोसाइक वह कौन सा हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है जिसमें तीन रिंग होते हैं, यानी कि तीन हेट्रोसाइक्लिक रिंग होते हैं।
किस मेंबर के साथ हेट्रोसाइक्लिक रिंग होते हैं तीन? तो आंसर इसका जो ऑप्शन है नंबर एक furans, B pyrroles, C ethylene oxide, D cyclopropane. तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर सी है इथाइलिन ऑक्साइड। इथाइलिन ऑक्साइड के साथ हेट्रोसाइक्लिक की तीन रिंग होती है। खालिस्तान ऑप्शन नंबर नौ में आपको दिया गया है dot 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 is a heterocyclic compound, यानी कि खालिस्तान एक ऐसा हाइड्रोसाइक्लिक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है, यो हेट्रोसाइक्लिक यौगिक है जिसके साथ विद फाइव मेंबर रिंग, जिसके साथ पांच सदस्य वाली रिंग होती है, जिसके पास पांच मेंबर रिंग होती है। ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है एजिराइडीन, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है एजोलिटीन, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है एजोल और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है एजोलाइन। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी है एजोल। एजोल में ही पांच मेंबर रिंग होती है, हेट्रोसाइक्लिक मेंबर रिंग होती है। क्वेश्चन नंबर दस, पहली और दूसरी पोजीशन यानी कि फर्स्ट वन और two position with six member heterocyclic contain two nitrogen atom is called, यानी कि जिस पहली और दूसरी पोजीशन पर किस किस मेंबर के साथ छह हेट्रोसाइक्लिक छह हेट्रोसाइक्लिक मेंबर होते हैं जो कि जिसमें दो नाइट्रोजन एटम्स पाए जाते हैं, जिसमें दो नाइट्रोजन एटम्स या दो नाइट्रोजन अणु होते हैं, उसे क्या कहते हैं, उसे is called, उसे क्या कहते हैं? Option number A pyridamine, option number D pyridine, option number C pyrazine, option number D pyrida pyridazine. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होने वाला है ऑप्शन नंबर डी पायरिडाजीन में ही छह मेंबर हेट्रोसाइक्लिक के साथ दो नाइट्रोजन के अणु पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक और तीन पोजीशन पर with six member heterocyclic contain two nitrogen atom is called, यानी कि एक और तीन पोजीशन होने पर होने के साथ छह मेंबर यानी कि छह सदस्यों की हेट्रोसाइक्लिक रिंग में दो नाइट्रोजन अणु पाए जाते हैं, उसे क्या कहते हैं? नंबर एक pyridimidine pyrimidine, option number B pyridine, option number C pyrazine, option number D pyridazine. तो यहाँ पर आपका आंसर राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर ए पायरिडीमीन।
क्वेश्चन नंबर बारह, a gas whose molecule is monatomic, यानी कि वह गैस कौन सी है जिसका मॉलिक्यूल मोनोटोमिक होता है। Option number A oxygen, option number B helium, option number C nitrogen, option number D chlorine. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर बी है, हीलियम। हीलियम में, हीलियम में एक ऐसी गैस है जिसके मॉलिक्यूल में मोनोटोमिक अणु पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या है? A reaction between an acid and alcohol produce an ester and, यानी कि एक ऐसी अभिक्रिया किसके भी एक, एक एसिड और एक अल्कोहल के बीच एक ऐसी अभिक्रिया जो एक एस्टर और खालिस्तान बनाती है। नंबर, ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है carbon dioxide, option number B में वाटर, ऑप्शन नंबर सी में ग्लिसरॉल, ऑप्शन नंबर डी में एथेनॉल। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन होने वाला है ऑप्शन नंबर बी, वाटर, जल बनाती है। यानी कि एक ऐसी अभिक्रिया एसिड और अल्कोहल के बीच में एक ऐसी अभिक्रिया जो एस्टर और वाटर बनाती है या एस्टर और जल बनाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या है? Removal of hydrogen from alkaline product N, यानी कि हाइड्रोजन से एल्कलीन को साफ करने, एल्कलीन प्रोडक्ट को साफ करने के लिए किसका यूज किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है अल्कोहल, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है एल्केन, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है एल्काइन और ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है प्रोटीन। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी होने वाला है एल्कलाइन। एल्कलाइन ही आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह में क्या दिया गया है? Which of the following intermediate has a positive charge, यानी कि वह नीच निम्न में से वह कौन सा इंटरमीडिएट है जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है या कौन सा माध्यम है जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है, जिस पर धनायन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है कार्बो, कार्बोक्टन, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है carbonium, carbon, carbanion, option number C में दिया गया है कार्बेन, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है नाइट्रेन। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होने वाला है वो होने वाला है कार्बो, कार्बोकैटान, यानी कि कार्बोकैटान पर ही धनायन होता है। कैटान का मतलब क्या होता है? धनायन। तो आपका राइट ऑप्शन होगा option number A.
क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या दिया है, which of the following intermediate has a negative charge. निम्न में से दिए, निम्न में दिए गए ऑप्शन में से वह कौन सा इंटरमीडिएट है, कौन सा माध्यम है जिस पर धनात्मक ऋणात्मक चार्ज होता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया कार्बोकैटायन, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया कार्बो कार्बोनायन, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया कार्बेन और ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है नाइट्रेन। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन, ऑप्शन होने वाला है option number B carbanion. Carbanion पर ही निगेटिव चार्ज होता है या ऋणात्मक आवेश होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, which of the following is a nitrogen analogue of carbene, यानी कि निम्न में से दिए, निम्न में दिए गए ऑप्शन में से कौन सा एक नाइट्रोजन एनालॉग कार्बेन है, नाइट्रोजन एनालॉग का कार्बेन है। तो ऑप्शन नंबर ए में कार्बोकैटायन, ऑप्शन नंबर बी में कार्बनायन, ऑप्शन नंबर सी में कार्बेन और ऑप्शन नंबर डी में नाइट्रेन। तो यहाँ पर आपको आपका राइट ऑप्शन जो होने वाला है ऑप्शन नंबर डी होने वाला है नाइट्रेन। नाइट्रेन ही एक ऐसा तत्व है या यौगिक है जिसमें कार्बेन, कार्बेन का एक नाइट्रोजन एनालॉग पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में आपको क्या दिया गया है, which of the following groups come under EDG, यानी कि निम्न में से वह कौन सा ग्रुप है जो ईडीजी के अंतर्गत आता है। Option number A nitro, option number B chloro, option number C amino, option number D L hydride, aldehyde, sorry option number D है एल्डिहाइड। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होने वाला है option number C amino. Amino, amino एक ऐसा ग्रुप है जो ईडीजी के अंतर्गत आता है। Question number nine, question number nine में क्या है, which of the following groups comes under EWG, यानी कि वह कौन सा, वह कौन सा ग्रुप है जो ईडब्ल्यूजी के अंतर्गत आता है। Number A nitro, number B methyl, number C amino और नंबर डी एनिलाइड। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होने वाला है option number A nitro. Nitro एक ऐसा ग्रुप है जो ई, ई डब्ल्यू जी के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस क्या है, which of the following rule is not use to determine the electronic configuration, यानी कि निम्न में से दिए गए वह कौन सा रूल नहीं है जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी कि इलेक्ट्रिक विन्यास में प्रयोग नहीं किया जाता। Number A Pauli's, option number B Saytzeff, option number C Hund's और ऑप्शन नंबर डी आउफबाउ। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होने वाला है ऑप्शन नंबर बी सेटजेफ। एक एस सेटजेफ में से यह रूल नहीं है जो इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन में यूज किया जाता है, यानी कि सेटजेफ जो है वो इनकी कैटेगरी का नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन में यूज नहीं किया जाता। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, क्योंकि हमारे 20 क्वेश्चन पूरे हो गए हैं और अपने नेक्स्ट 20 क्वेश्चन के सेट के साथ मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों या क्वेश्चनों में कोई कमी हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि हम उस कमी को सुधार कर आपके लिए बेहतर से बेहतर आपकी एग्ज़ाम की तैयारी करा सके। Thank you.